पुस्तक का नाम भिक्षा व्यवसाय, देश और समाज पर कलंक। लेखक Shriram Sharma Acharya. Audio one. मनुष्य का प्रधान लक्षण है स्वाभिमान। बल, धन, विद्या, सत्ता आदि संपदाओं का अहंकार करना बात दूसरी है। घमंड की निंदा की गई है और उसे पतनकारी दुष्प्रवृत्ति बताया गया है। स्वाभिमान इससे सर्वथा भिन्न है। आत्मगौरव एवं आत्मसम्मान आत्मा की भूख है। आत्मा महान है, उसके महत्ता एवं श्रेष्ठता का वारापार नहीं, इसलिए उसे अपने गौरव के अनुरूप परिस्थितियों में ही रहना चाहिए। तिरस्कार एवं अपमान की स्थिति उसके लिए न तो वांछनीय ही हो सकती है और न उपयुक्त ही। तिरस्कृत रहते हुए भी यों ज़िंदगी को जिया जा सकता है। अन्न मिलता रहे तो सांस चलती रहेगी, पर इससे आत्मिक महानता जीवित नहीं रह सकती। उसके लिए तो स्वाभिमान एवं आत्मगौरव की रक्षा करने वाली स्थिति ही चाहिए। आत्मगौरव को सबसे अधिक ठेस पहुँचाने वाली और आत्मा को तत्काल नीचा दिखाने वाली वस्तु है भिक्षा। भिखारी तिनके से भी हल्का होता है, उसका ना कोई सम्मान रहता है और ना मूल्य। हर व्यक्ति उसे ओछा, गया गुजरा, दीन दरिद्र एवं अपाहिज असमर्थ समझता है और उसके प्रति तिरस्कार एवं घृणा के भाव रखता है। ऐसा सम्मान रहित व्यक्ति अपने आप की दृष्टि में भी छोटा हो जाता है। हीनता एवं दीनता उसकी नस नस में भर जाती है। इन परिस्थितियों में पड़ा हुआ व्यक्ति जीवित ही मृतक है। भिक्षा मांगने का अधिकार केवल दो प्रकार के व्यक्तियों को है। एक उनको जो अपाहिज, असमर्थ, अंधे, कोढ़ी, अशक्त हैं। हाथ पैर इस लायक नहीं कि अपना पेट भरने लायक भी कमा सकें। ऐसे व्यक्ति को यदि उनके स्वजन संबंधी जीवित रखने लायक सुविधा नहीं देते तो जीवन धारण करने की विवशता में उन्हें भिक्षा मांगने का अधिकार है। यह आपत्ति धर्म है, अपवाद है। जो मनुष्य तो है पर जिसे मनुष्य के उपयुक्त शरीर नहीं मिला, ऐसी दशा में जीवित कैसे रहा जाए? आपत्ति धर्म के रूप में भिक्षा उनके लिए एक आश्रय हो सकती है। अग्निकांड में जिनका सब कुछ स्वाहा हो गया, बाढ़ में सब कुछ बह गया या ऐसी ही किसी आकस्मिक विपत्ति में कुछ भी शेष न रहा, कर्ज मिलने की संभावना न रही, कोई स्वजन संबंधी ऐसा नहीं जो सामयिक सहायता कर सके, ऐसी दशा में तत्काल जीवन धारण करने और आघात सह सकने योग्य प्राथमिक स्थिति प्राप्त करने के लिए दूसरों से मुफ्त सहायता भी मांगी जा सकती है।
यद्यपि ऐसी स्थिति में भी उचित यही है कि मन में यह भाव रखा जाए कि स्थिति अनुकूल होते ही उस सामाजिक ऋण को किसी न किसी रूप में समाज को फिर वापस कर देंगे। हाँ, जो अपाहिज, असमर्थ एवं स्वजन संबंधियों के निराश्रित हैं, वे बदला चुकाने में विवश होने के कारण सर्वथा मुफ़्त भिक्षा भी प्राप्त कर सकते हैं। दूसरे, उन लोगों को भिक्षा मांगने का अधिकार है जो अपने समाज के उत्थान व उत्कर्ष के लिए दूसरों की सहायता एवं उन्नति के लिए सार्वजनिक कार्य का आयोजन करते हैं। सामूहिक सेवा कार्य मिलजुल कर श्रम एवं धन से ही संभव होते हैं। एक व्यक्ति ऐसे कार्यों को करे तो उससे जनता में सेवा एवं सहयोग की भावनाएँ विकसित नहीं हो पाती। इसलिए साधन एकत्रित करने के लिए ही नहीं, जनता की सद्भावनाओं को जगाने के लिए भी इस प्रकार धन संचय करना होता है। यह भिक्षा लोक संग्रह के लिए है, इसलिए इसे प्रमाणित तंत्र के माध्यम से एकत्रित किया जा सकता है। उससे किसी प्रकार की गड़बड़ी, संदेह और अविश्वास की गुंजाइश न रहे। दान देने वाला यह जान सके कि जो मैंने दिया था उसका उचित ही उपयोग हुआ। इस प्रयोजन के लिए सार्वजनिक संगठन और उनका आर्थिक नियंत्रण और निरीक्षण रहना आवश्यक है। उज्ज्वल व्यक्तित्व, आदर्श चरित्र। प्राचीन काल में यह प्रयोजन साधु ब्राह्मण पूरा करते थे। वे स्वयं एक संस्था होते थे। उनका व्यक्तित्व उतना उज्जवल, तपा हुआ और निस्पृह होता था कि किसी आर्थिक गड़बड़ी या स्वार्थ साधना की उनके बारे में कोई व्यक्ति कल्पना तक न करता था, जिन्होंने अपना आहार विहार अत्यंत मितव्ययितापूर्ण रखा है, जिन्होंने अपरिग्रह का व्रत लिया है, संयम को जिन्होंने अपना साधन या माध्यम माना है, ऐसे ऋषिकल्प किसी का धन लेकर उसका करते भी क्या? इसलिए प्राचीन काल में सार्वजनिक सेवा संगठनों की आवश्यकता नहीं समझी जाती थी। साधु ब्राह्मणों का उज्जवल व्यक्तित्व उस प्रयोजन की सहज पूर्ति करता था। जनता उन्हें समय समय पर मुक्त हस्त से प्रचुर दान दक्षिणा दिया करती थी और वे उसमें से पेट भरने और तन ढकने जितना अपने लिए रखकर शेष को लोक कल्याण के कार्यों में खर्च कर देते थे। उन दिनों जनता को यह पूछने की भी आवश्यकता नहीं थी कि यह धन किस कार्य में खर्च किया जाएगा। यह कार्य साधु ब्राह्मणों का ही था कि वे देखें कि इस समय कहाँ किस प्रकार की किसी ढंग से कौन सत्प्रवृत्तियाँ चलाई या बढ़ाई जानी हैं। जब जहाँ जैसी आवश्यकता प्रतीत हुई, वहाँ वैसी व्यवस्था वे लोग बना लेते थे।
जनता दान देकर निश्चिंत हो जाती थी। उसे पूर्ण विश्वास रहता था कि जिन्हें दिया गया है, वे उसे अपनी व्यक्तिगत पूंजी बनाकर बैठने वाले नहीं, वरन इसकी एक एक पाई लोक मंगल के लिए धर्म, संस्कृति एवं समाज के कल्याण में खर्च होगी। यह परंपरा अभी तक चलती चली आ रही है। रेलवे स्टेशनों पर जब जनता महात्मा गांधी के दर्शनों को पहुँचती थी, तब रुपया, पैसा, जेवर आदि भी स्त्री पुरुष उनकी झोली में फेंकते थे। यह काम गांधी जी पर छोड़ देते थे कि देश कल्याण के किस कार्य में वे किस तरह व्यय करेंगे। परिस्थितियाँ बदल गईं, पर अभी भी यह प्रथा प्रचलित है कि दान दक्षिणा के रूप में साधु ब्राह्मणों को जनता प्रचुर धन दान करती रहती है और उनसे यह प्रश्न नहीं करती कि आप उसे किस कार्य में किस प्रकार खर्च करेंगे। यह भारतीय जनता की अतिशय उदारता ही कहनी चाहिए कि दान के धन को लोकहित के कार्यों में खर्च किए जाने पर, उसे व्यक्तिगत पूंजी की तरह काम में लाए जाने पर भी यह प्रश्न नहीं किया जाता कि आपको जो दान दिया गया है, उसको आपने किस सत्कर्म में व्यय किया। व्यक्तिगत पूंजी बन जाने से या उसके लोक सेवा न करने वाले व्यक्ति के निजी खर्च में काम आ जाने से तो कोई पुण्य नहीं हुआ। पुण्य तो दान से होता है और वही दान कहलाता है जो जन कल्याण की सत्प्रवृत्तियों के अभिवर्धन के लिए किया जाए। दान के दो प्रयोजन। तात्पर्य यह है कि भिक्षा मांगने या दान देने के दो ही प्रयोजन हो सकते हैं। एक व्यक्ति की नितांत असमर्थता और लाचारी, दूसरे सार्वजनिक सत्प्रवृत्तियों के अभिवर्धन के लिए एकत्रित किया हुआ जन सहयोग। यह सहयोग व्यक्ति के माध्यम से एकत्रित हो या संस्था के माध्यम से, यह परिस्थितियों के ऊपर निर्भर रहता है। जब व्यक्तियों के अविश्वस्त होने की आशंका हो तो फिर संगठनात्मक माध्यम ही अपनाना अच्छा है, यद्यपि उनमें भी कम गड़बड़ी नहीं होती। भारतीय जनता की धर्मप्रियता और उदारता विख्यात है। वह एक प्रथा परंपरा ही बन गई है। कोई धार्मिक प्रयोजन बिना दान पुण्य के संभव नहीं होता। तीर्थ यात्रा, कथा वार्ता, पूजा अर्चना, व्रत अनुष्ठान, हर कार्य में तो दान पुण्य अनिवार्य शर्त के रूप में जुड़ा हुआ है। हर शुभ कार्य पर ब्राह्मण भोजन करने और दक्षिणा देने का प्रचलन है। इस पुण्य परंपरा का प्रयोजन यही था कि लोक मंगल एवं मानवीय चरित्र में सत्प्रवृत्तियों के अभिवर्धन के लिए जितना अधिक सहयोग संभव हो सके बार बार करना चाहिए। उस समय हर साधु ब्राह्मण की स्थिति विशुद्ध लोक सेवी एवं धर्म प्रचारक की थी, इसलिए उन्हें अन्न वस्त्र आदि देना भी किसी व्यक्ति को भिक्षा देना नहीं, वरन समाज कल्याण की व्यवस्था बनाना ही था।
सार्वजनिक कार्यकर्ता का भरण पोषण भी तो करना ही होता है, अन्यथा वह जीवित कैसे रहेगा? मोटर चलानी हो तो पेट्रोल तो चाहिए ही। इसलिए ब्राह्मण भोजन या उन्हें अन्न, वस्त्र, गौ आदि का दान सर्वथा उचित ही था। इस औचित्य को ध्यान में रखकर ही ब्राह्मण इस दान को ग्रहण एवं स्वीकार भी करते थे। जो सेवा संचालन नहीं करते थे, वे स्पष्ट रूप से दान लेने से इनकार कर देते थे। अभी भी ऐसे लाखों ब्राह्मण हैं जो किसी का दान किसी भी प्रकार स्वीकार करने के लिए तैयार नहीं हो सकते। जो व्यक्तिगत कार्यों में संलग्न है, जिसके अपनी निज की जीविका भी है, ऐसे व्यक्ति को दान लेने का अधिकार है भी नहीं। जो लोक सेवा में निरंतर रत न होते हुए भी दान लेता है, वह तो एक प्रकार से भिक्षुक हो गया। वैसी भिक्षा केवल अपाहिजों के लिए ही सभ्य कही जा सकती है। अन्य व्यक्तियों के लिए तो यह एक पाप पुण्य अनाधिकार चेष्टा ही है। प्राचीन काल के साधु ब्राह्मणों का व्यक्तित्व इतना महान था कि वे भिक्षाजीवी होकर तिरस्कृत जीवन व्यतीत करना किसी भी मूल्य पर स्वीकार न करते थे। यह उन्होंने तभी स्वीकार किया था जब उन्हें पूर्ण विश्वास था कि उनके समय का एक एक क्षण और भावना का एक एक कण लोक मंगल के लिए जनता जनार्दन के हित साधन के लिए समर्पित है। तो संसार की उपयोगी अमानत इस देह को जीवित रखने के लिए अन्न वस्त्र जैसी स्वल्प सहायता स्वीकार कर लेने में कोई हर्ज नहीं है। इस उच्चतम आदर्श के कारण ही वे संसार को वह अनुदान दे सके जिसका लाभ अनंत काल तक लोगों को मिलता रहेगा। उपयुक्त दो परिस्थितियों को छोड़कर अन्यत्र जहाँ कहीं भी भिक्षा आचरण हो रहा हो, समझना चाहिए यहाँ अनीति बरती जा रही है और मानवता को तिरस्कृत एवं लांछित किया जा रहा है। विकृतियाँ सुधारी जाएँ। हमारे देश की संस्कृति बहुत प्राचीन है। प्राचीन चीज़ों में जीर्णता आ जाती है। जीर्ण वस्तुओं में टूट फूट होने लगती है। पुरानी इमारतों से लोन झड़ने लगती है और दीवारें बिखरने लगती हैं। मरम्मत न हो तो उसकी टूट फूट का खतरा पैदा हो जाता है। बूढ़ा शरीर कई तरह की जीर्णता, जन्य विकृतियों से ग्रस्त हो जाता है। लापरवाही बरतने पर तो उसके लिए और भी संकट पैदा हो जाता है। इसलिए बीच बीच में टूट फूट की साज संभाल करने की ज़रूरत पड़ती रहती है। अपनी संस्कृति का स्वरूप परिष्कृत करने और विकृतियों का संशोधन करने के लिए भगवान समय समय पर अवतार लेते रहते हैं। सुधारक उत्पन्न होते रहते हैं और मनीषी तत्वदर्शियों के प्रयत्न चलते हैं। जब इस संदर्भ में शिथिलता होती है, तब विकृतियाँ बढ़ने लगती हैं।
इन दिनों ऐसी ही परिस्थितियाँ उत्पन्न हो गई हैं, जिनमें प्राचीन श्रेष्ठ परंपराएँ भी विकृत होकर ऐसी बन गई हैं, जिन्हें अनुपयुक्त एवं हानिकारक कहा जा सके। ऐसे अवसरों पर सुधार के प्रयत्नों को अधिक तत्परता एवं मुस्तैदी के साथ गतिशील करना ही होता है। भिक्षावृत्ति को ही लीजिए, जहाँ इस उदार अभिव्यक्ति द्वारा असमर्थों का पोषण और सत्प्रयत्नों का अभिवर्धन होता था और लोक मंगल की परंपरा सुरक्षित रहती थी, वहाँ अब इस आदर्श के विकृत हो जाने पर राष्ट्र का भयानक रूप से चरित्र पतन हो रहा है। लोगों ने भिक्षा को व्यवसाय बना लिया है। जिस प्रकार दूसरे उद्योग धंधे लोग निसंकोच भाव से करते हैं, उसी तरह भीख मांगना भी बहुत से लोगों का एक परंपरागत व्यवसाय बन गया है। उसे वे अपना अधिकार मानते हैं और कहते हैं कि ईश्वर ने हमें बनाया ही इसलिए है, हमारा व्यवसाय ही यह नियत किया गया है। बुराई को जब तक मनुष्य बुराई मानता है, तब तक उसके सुधार की गुंजाइश रहती है, पर जब उसे एक स्वाभाविक बात ही नहीं, अच्छाई भी मान लेता है, तब स्थिति अधिक गंभीर बन जाती है और सुधार अधिक कठिन हो जाता है। समाज का एक कलंक भिक्षावृत्ति। इस समय अपने देश में एक ऐसा व्यवसाय भी चल रहा है जिसमें न परिश्रम करना पड़ता है और न पूंजी लगानी पड़ती है, सदैव लाभ ही प्राप्त होता है। आयकर की चिंता से मुक्त, बिना परिश्रम और पूंजी लगाए अधिक लाभ दिलाने वाले इस व्यापार का नाम है भीख मांगना। यदि किसी से कहा जाए कि भिक्षावृत्ति एक लाभदायक व्यवसाय है, तो वह इस आश्चर्यजनक सत्य को एकदम मानने के लिए तैयार नहीं होगा, पर सत्य तो सत्य ही होता है। क्या कभी आपने यह भी सोचा है कि जो भिखारी दिन भर अपने को दीनहीन स्थिति में अभिव्यक्त कर दाताओं को आत्मसंतोष का अनुभव कराता है, वह वास्तव में कुशल व्यापारी है जो अपने व्यवसाय को चलाते रहने के लिए अनेक हथकंडों से काम लेता है। एक सर्वेक्षण के अनुसार लाखों स्त्री पुरुष भिक्षावृत्ति द्वारा अपनी जीविका चला रही हैं। इनमें लगभग 18 प्रतिशत कोढ़ी तथा 40 प्रतिशत अपंग और वृद्ध हैं। 60 वर्ष से अधिक आयु के 25 प्रतिशत हैं। अकेले कानपुर नगर के भिखारियों की संख्या 4000 है, जो लगभग 30 लाख रुपया प्रतिवर्ष कमा रही हैं। वहाँ भिक्षावृत्ति उन्मूलन समिति के सर्वेक्षण के तथ्यों से जो जानकारी मिली है वह आंखें खोल देने वाली है। वहाँ के 131 भिखारी ऐसे हैं जिनका विश्वास है कि भिक्षावृत्ति कभी मिटाई नहीं जा सकती। 70 प्रतिशत ऐसे भिखारी हैं जो सरकार से किसी प्रकार की सहायता नहीं चाहते और 41 प्रतिशत ऐसे हैं जो इस पेशे को छोड़ना नहीं चाहते।